पाक्स्तान मिलिटरी में सैनिटी वर्कर और स्वीपर के तौर पे हम कैसे अपलाई कर सकते हैं, कैसे भरती हो सकते हैं पाक्स्तान मिलिटरी में बहुत कम पड़े लिखे लोग जो हैं, वो कैसे सर जाते हैं, जो प्राइमरी पास हैं, या जो खांदा हैं, पड़े लिखे हैं, बहुत ज्यादा तैलीम आसल नहीं कर सकते हैं, वो कैसे मिलिटरी में जॉब ले सकते हैं, कैसे गौर्मिन जॉब में आ सकते हैं हमारे लिए भी वीडियो बनाएए प्लीज तो ये मेरी आज की वीडियो जी उन लोगों के लिए जो कम पड़े लिखे हैं पाकिस्तान आर्मी को कैसे जाइन कर सकते हैं कैसे अपनी जॉब का अगाज कर सकते हैं मैं हूँ जी रजा बुखारी और आप देख रहे हैं बुखारी स्पीक्स यूट्यूब चैनल तो वीवर्स इस चैनल पे मैं आपके लिए जोब का अगाज की तरह से करना है और कैसे कैसे आप अपनी जॉब के मराहिल से गुजर सकते हो और जॉब असल कर सकते हो तो देखिए आप लोगों ने जो जॉब असल करनी होती है उसके लिए सबसे पहले क्राइटरिया सुनने क्राइटरिया आप मीट करोगे तब ही आप उस जॉब में आओगे पाकिस्तानी मर्द शैरी होने चाहिए जी पांच फिट तीन इन चाप का कद होना चाहिए उसके सासाथ आपकी जो तालीम है प्राइमरी पास होनी चाहिए यानि पांच जमातें और ज्यादा पड़े लिख लोगों को तरजी दी जाएगी उसके बार जी आपका जो एज है करेटरिया वो 17-18 साल से लेकर 35 साल तक है 35 येर्स तक आप जिसमें आसकते हो उसके सासाथ जी आपकी जो अकलियतों का कोटा होता है उसमें अकलियतों भी आ सकती है तमाम लोगों का मखसूस कोटा है माइनौरिटीज का वो भी आ सकते हैं आपकी 6x6 नजर with or without glasses दोनों तरह से चल जाएगी आपका कद का भी इशू नहीं है कद कम भी चल जाएगा उसके साथ जो GB गिलगित बलतिस्तान अजाद कश्मीर के कुछ ऐसे डिफाइंड सिंध रूरल एरियाज हैं जो पाकस्तान मिल्टरी में डिफाइंड है उन सब लोगों को रियायत है उनकी तालीम में भी रियायत होती है कद में भी रियायत होती है एज में भी रियायत होती है और वो सारी चीज़ें कर सकते हैं अब मैं आता हूँ जी इसके तरफ कि आपने अपलाई कैसे करना है तो देखिए आपने जो अप्लाई करना है अपने तमाम डाकुमेंट्स असनाद तालीमी असनाद हर चीज लेके आपने आउनलाइन भी अप्लाई कर देना है पाकस्तान मिल्टरी की वेबसाइट पे जाके www.jov.pk इस वेबसाइट पे जाके आप अप्लाई कर सकते हो उसके लावा हर शहर में पाकस्तान मिल्टरी के रेक्रूट्मेंट एंड सेलेक्शन सेंटर्स होते हैं आप वहां जाके भी अप्लाई कर सकते हो आपने अपनी तमाम डाकुमेंट्स के दो-दो कॉपियां करवा लेने हैं दो सेक्ट बनवा लेने हैं, उनको अटेस्ट करवा लेना किसी गस्टिड आफिसर से, उनको अटेस्ट करवा के आप वहां पे जाके अपलाई कर सकते हो, और अपना डोमी सायल, CNIC, वाला साब का CNIC, चार अदद पासपोर्ट, साइस, तसावीर और असल असनाद, असल डिग् क्योंकि वो सारी की सारी चीज़ें आपकी जमा हो जाएंगी, आपकी रख ली जाएंगी, अगर आप रेजेक्ट हो जाते हो, तो उसके पीछे स्टेम्प लगा के आपको दी जाती है, अगर आप सेलेक्ट हो जाते हो, तो देन फिर आपको तमाम डाकुमेंट्स आपकी तन सकते हो, इस जॉब का अगाज कर सकते हो, सैनेटरी वरकर और स्वीपर के तोर पे आपने सफाई करनी होगी और सैनेटरी का काम करना होगा, अकलियतों के लिए मैंने आपको बता दिया, जी आपका कोटा है, उसमें करेसियन्स हैं, हमारे भाई, उसके साथ हिंदू हैं, आसकते हैं, उसके बाद जी मैं आता हूँ, आपके सवालों की तरह के भरती का प्रोसीजर क्या होगा, तो देखिए, भरती का प्रोसीजर मैंने आपको बड़ी डिटेल के साथ बता दिया, आपने अपने फॉर्म सब्मिट करवाने हैं, पाकसनार आर्मी रेक्रूट्मेर् वादेने हैं, उसके साथ साथ आप आउनलाइन भी जमा करवास सकते हो, और आप अपनी जॉब का अगास कर लेते हो, क्या हम मजीद तालीम जारी रख सकते हो, इसमें कोई ऐसी रिट्रिक्शन पबंदी नहीं है, आप अपने तोर पे ही पड़ो के आप रेगुलर इसर बन सकते हैं, बिल्कुल जी, आप बन सकते है, अगर आप उसमें एज क्रीटरिया में पूरे आ रहे हो, आप अपना काद्षाद चाहती तालीम वो सारे क्रीटरिया को मीट कर रहे हो, आप आ सकते हो, कोई ऐसी बात नहीं है, आपको पबंदी नहीं होती, बलके आपको रियायता असल हो जाती है एज में भी रियायता असल हो जाती है आपको नंबरों में भी रियायता असल हो जाती है एज आपकी जो है वो पचीस साल तक हो जाती है और आपकी जो अलीम है वो 50% तक मार्क्स आप अपलाए कार सकते हो वैसे 60% मार्क्स हैं ISSB के लिए लेकिन आप उसमें 50% वाले भी लोग अपलाई कर सकते हो क्या ये लोग यूनिफॉर्म पहनते हैं बिल्कुल जी यूनिफॉर्म पहनते हैं पाक्सिनल मिल्टरी का हिस्सा होते हैं यूनिफॉर्म पहनते हैं और से सुने जिए इनका मेडिकल फ्री होता है इनकी फैमली का मेडिकल फ्री होता है इनकी तालीम फ्री होती है बच्चों की उसके साथ जी इनको रहाश मिलती है उनको खाना मिलता है उनको हर चीज मिलती है फसिलिटीज मिलती है पाकस्तान आर्मी के जितने रहाशी स्कीमे ह में उन के मेंबर भी होते हैं और्ष हैं थोड़े-थोड़े पैसे कट कि इ츠 नियुक galaxy है उसलिए जॉब आप लोगों के लिए बहुत अच्य होते हैं और जो पाकिस्तान आरभी मेंожд logsk few नहीं कर सकतेSí डिटेल के साथ आपको बेस्षमार वीडियो में बता चुका हूँ कि जी आप लोग जो हैं आपके खिलाफ को क्रिमिनल केस रिजिस्टर ना हो आप आएसस में में दो दफा स्क्रीनोट हो चुके हो आपका किसी अदाले से इस्थारी या पी ओज प्रोक्लेम डोफेंडर आप डिकलेर ना हुए हो आपकी सिख्लाकी जुर्म में ना हो 120 दिन या चार महीने के अंदर अंदर आप मिलिटरी की किसी भी ब्राश से आप निकाल ले गए हो कि चाया को उसे लोग जो डिफाइंड होते हैं बहुत सी वीडियो में बता चुका हूँ वो निसमें अपलाएं नहीं कर सकते हो अकलियतों का कोटा होता है उसमें अकलियतें भी आ सकती है तमाम लोगों का मखसूस कोटा है माइनौरिटीज का वो भी आ सकते हैं आपकी 6 पर 6 नजर बिफाइंड है उन सब लोगों को रियाएत है उनकी तालीम में भी रियाएत होती है कट में भी रियायत होती है और वो सारी चीज़ें कर सकते हैं अब मैं आता हूं जिसके दरफ कि आपने अपलाय कैसे करना है तो देखिए आपने तमाम साद डाकॉमेंट्स असनाथ तलीम इसनाद हर चीज़ लेके आपने ऑनलाइन भी अपलाई कर देना है पाकस्तान मिल्टरी की वेबसाइट पे जाके www.jov.pk इस वेबसाइट पे जाके आप अपलाई कर सकते हो उसके लावा हर शेहर में पाकस्तान मिल्टरी के रेक्रूटमेंट और सेलेक्शन सेंटर्स होते हैं आप वहाँ जाके भी अपलाई कर सकते हो आपने अपनी तवाम डाकूमेट्स के दो-दो कॉपियां करवा लेनी हैं उनको अटेस्ट करवा लेना किसी गस्टिड आफिसर से उनको अटेस्ट करवा के आप वहाँ पे जाके अपलाई कर सकते हो और अपना डोमी सायल, CNIC, वालसाब का CNIC चार अदद पासपोर्ट, साइस, तसावीर और असल असनाद, असल डिग्रियां को तमाम डाकुमेंट्स आपकी तनख़ा पे होने, शुरू होने तक आपके उनके पास ही रहती है, उनकी बाद में तस्दीक होती है डाकुमेंट्स की तो इसलिए वो साथ लेकर आपके जाना बहुत जरूरी है, जिन लोगों का शनादीकर नहीं बना हुआ, वो बे फॉर्म पे भी अप्लाइक कर सकते हैं, गोर से सुन लीजे, और उसके साथ 15 एपरिल है जी, आपकी लास्ट डेट, 15 एपरिल तक आप इसमें अप्लाइक कर स सकते हो, इस जाब का अगाज कर सकते हो, सैनेटरी वरकर और स्वीपर के तोर पे आपने सफाई करनी होगी और सैनेटरी का काम करना होगा, अकलियतों के लिए मैंने आपको बता दिया, जी, आपका कोटा है, उसमें क्रेसियन्स हैं, हमारे भाई, उसके साथ हिंदू हैं, सि अभाई आ सकते हैं, क्या हम जी, इसमें बरती होके, सैनेटरी वरकर और स्वीपर बरती होके तो फर्दर हमारी परमोशन होती रहती है, बिलकुल जी, आपके अपने रैंक्स में, आप सीनियर होते हो, परमोशन भी होती है, और आपकी तन्दूपा भी बढ़ती है, आप मि होती है क्या हमें रियायत असल होती है जी जो सिंद्ध वाले और गिल्गित बलतिस्तान वाले मेंडिटेल के साथ आपको बता जिया दी आजाद कश्मीर सिंद्ध गिल्गित बलतिस्तान या वो इलाके एजनसी या वो सिंद्ध रूरल के इलाके जो पाकिस्तान मिलिटरी में defined है उन एरियास के लोगों को रियायत असल होती है एज में भी तालीम में भी कद में भी वो अपलाइक कर सकते हैं मारक्स में भी और जिन लोगों का जो बूर्ड का एक्जैम नहीं होता उनके स्कूल अपने ही मैटर का इमतहां लेते हैं उनको special और ज्यादा रियायत आसल होती है वो 40-45% तक भी apply कर सकते हैं तो यह थी जी मेरी आज की वीडियो के आप पाकिस्तान मिल्टरी में स्वीपर और सेंटरी वर्कर के तौर पर कैसे अपनी जोब का अगाज कर सकते हो इन्शाला ताला मिलते हैं जी किसी अगली वीडियो में तिल देन टेक कियर अल्ला आफिस एंड गुडबाई पाकिस्तान जिन्दबाद